हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम देखने वाले हैं कि रात में आपके पर्सन की क्या एनर्जी रहेगी, रात में आपके पार्टनर क्या सोचने वाले हैं आपको लेकर के। ठीक है, हम उनको स्पाई करते हैं। क्या बात है गाइस, देखिए एट ऑफ पेंटिकल्स और सिक्स ऑफ वेंट्स। रात में अगर आपके पार्टनर की एनर्जी देखूं तो मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि रात में वो ऐसा सोच रहे कि मुझे बहुत काम करना चाहिए, बहुत हार्ड वर्क करना चाहिए और मुझे अपने पार्टनर को पाना है, किसी भी हाल में मुझे उसको छोड़ना नहीं है, बाय हुक बाय क्रुक किसी भी तरह से मुझे अपने पार्टनर को अपनी लाइफ में लाना है। और मैं ये बिल्कुल भी नहीं सोच सकता कि मेरा पार्टनर मेरी लाइफ में ना रहे। वो चाहते हैं कि आप उनकी लाइफ में हमेशा बने रहें और इसीलिए जो है उनकी एनर्जी मुझे ऐसी दिखाई दे रही है कि वो आपको पाने की चाहत रखते हैं और उनको ऐसा भी लग रहा है कि मुझे इस रिलेशनशिप पर वर्क करना चाहिए। वो रात को ऐसा सोच रहे हैं कि मुझे अपने रिलेशनशिप को बनाए रखने के लिए उस पर वर्क करना बहुत ही ज़रूरी है। तो आपके बारे में आपके पर्सन जो हैं वो सोच रहे हैं और रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हैं। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि आप लोगों की बातचीत हुई हो एक आध दिन में, तो आपके पर्सन ने जब आपके पास कॉल या टेक्स्ट मैसेज किया हो या उन्होंने आपसे बात की हो, तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही गाइस कि आपके पर्सन को आपने कहा है कि उस थर्ड पार्टी से निकल जाओ। आपके पर्सन वहाँ पर बंधे हुए फील कर रहे हैं, अपने आप को थर्ड पार्टी के साथ में कनेक्शन फील कर रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि अगर मैं थर्ड पार्टी में नहीं रहूँगा, यानी कि उनकी फैमिली मुझे दिखाई दे रही है, तो मुझे रोड पर आना पड़ जाएगा। लेकिन आप ये कहते हैं कि आपको थर्ड पार्टी को छोड़ना ही होगा। आप मेरे अच्छे पार्टनर तभी बन सकते हैं, यानी कि हम आपके साथ ज़िंदगी तभी बिता सकते हैं जब आप थर्ड पार्टी को छोड़ोगे। ठीक है, आपके पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपको अपना सोलमेट देख रहे हैं कि आपसे ही अपनी खुशियाँ देखते हैं कि हम इक्वल गिव एंड टेक करें प्यार में भी, ठीक है, और फाइनेंस में भी। लेकिन फाइनेंस की प्रॉब्लम उनकी लाइफ में चल रही है और वो चाहते हैं कि आप उनके साथ हमेशा रहें और ये भी चाहते हैं कि ये हमारा डिवाइनली गाइडेड रिलेशनशिप है तो हम हमेशा साथ रहें, ऐसा वो चाहते हैं। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है गाइस कि वो आपको किसी हालत में भी छोड़ना नहीं चाहते, क्योंकि देखिए दोनों कार्ड साथ साथ आए हैं, सिक्स ऑफ वैंड्स का और टू ऑफ कप्स का। दोनों ही चाहत के कार्ड हैं और दोनों ही एक दूसरे के प्रति अट्रैक्शन को दिखाते हैं, अटैचमेंट को दिखाते हैं। आपके पर्सन आपके लिए काफ़ी ऑब्सेसिंग भी रहते हैं क्योंकि ये वेंट्स की एनर्जी जो है फायर को दिखाती है। ठीक है, वो काफ़ी पैशनेट फील करते हैं आपके लिए। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है गाइस कि आप ये कहते हैं कि उस नेगेटिविटी से बाहर निकलो, यानी कि ये जो मून की एनर्जी है ये रिवर्स में आई है, तो आप ये चाहते हैं मेरे व्यूअर्स कि आप उस नेगेटिविटी से बाहर निकलो। तो आपकी पर्सन सोचने पर मजबूर हो रहे हैं कि मैं फैमिली को कैसे छोड़ूं। देखिए, आप ये कह रहे हैं कि आप उस नेगेटिविटी से बाहर निकले, तो आपके पर्सन सोचने पर मजबूर हो रहे हैं कि मैं क्या करूं, क्योंकि ये फैमिली ही है जो उनके उल्टे सीधे कान भरती है, आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये रिवर्स में आया है, वो भी यही सोच रहे हैं कि मुझे इससे बाहर निकलना ही पड़ेगा, तभी मेरा जीवन जो है वो सफल हो सकता है। तो आज रात वो पूरी रात सोचने वाले हैं कि कैसे स्टेप मैं आगे लूँ ताकि मैं उससे बाहर निकल सकूँ। मुझे यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि तभी जो है वो आपको जाकर के ये प्यार दे सकती है, या आप उनको प्यार का ऑफर तभी दे सकती हैं जब वो इस फैमिली को, इस नेगेटिविटी को छोड़ेंगे, तभी वो आगे बढ़ सकते हैं अपनी लाइफ में, वो ऐसा सोच रहे हैं। यहाँ पर वो अपने आप को बंधा हुआ सा फील कर रहे हैं क्योंकि फाइनेंस की वजह से वो बंधे हुए हैं। यहाँ पर तीनों कार्ड यही बता रहे हैं कि फाइनेंस की वजह से वो वहाँ पर बंधे हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि देखिए उनके मदर का इफेक्ट उनकी लाइफ पर बहुत ज़्यादा है। The empress का कार्ड है, ये मदरली नेचर को दिखाता है और कोई लेडी है जिनका इफेक्ट उनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा है। किसी की मदर इन लॉ भी हो सकती है, किसी की मदर भी हो सकती है, किसी की बहन भी हो सकती है, ननद वगैरह जो भी है आपकी लाइफ में। मुझे यहाँ पर लेडी दिखाई दे रही है, आपकी लाइफ में आप जेंट्स भी हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि उनका इफेक्ट उनकी लाइफ पर बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा है, वो उनके बिना रह नहीं पाती, ऐसा मुझे यहाँ पर महसूस हो रहा है, फीलिंग्स आ रही हैं। और मुझे यहाँ पर ये भी दिखाई दे रहा है गाइस कि वो उनको छोड़ें तो साथ में देखिए किंग ऑफ सोर्ड्स, उनके फादर वो तलवार लेकर बैठे हुए हैं, यानी कि वो बहुत ज़्यादा रूड बिहेव करते हैं, या हो सकती है कि उनकी मदर जो है इस रूप में आ जाती है, किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में आ जाती है। मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि मदर फादर किसी की लाइफ में दोनों ही हो सकती हैं, या किसी की लाइफ में जो है मदर तो है ही, बल्कि फादर जो है अपना रोल अदा कर रहा है हंड्रेड परसेंट, यानी कि आपके रिलेशनशिप पर इफेक्ट डाल रहा है बहुत ज़्यादा। तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि उनके फादर या मेरे व्यूअर्स के फादर इन लॉ जो भी लगते हैं, आप उसी हिसाब से देख लीजिए। तो यहाँ पर ये पर्सन जो है ये मेल दिखाई दे रहा है, यहाँ पे फीमेल दिखाई दे रही है, उनकी वजह से आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है और ये नेगेटिविटी जो फैला रहे हैं वो यही फैला रहे हैं। ये उनके फादर है ना, ये और किसी की लाइफ में उनकी मदर या किसी की लाइफ में दोनों भी हो सकती है, क्योंकि दोनों साथ साथ में आए हैं, ठीक है। ये इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी फैला रहे हैं, इतनी ज़्यादा नेगेटिविटी फैला रहे हैं कि आपके पर्सन को जो है उससे निकलने ही नहीं देना चाहते चंगुल से, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और, और बार बार जो है फाइनेंस की धोस दिखाती हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि इसी वजह से आपके पर्सन जो है उसके चंगुल में फंसे हुए हैं। और मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि शादी से ही, जब आपकी शादी हुई तब से ही ये कंट्रोल में किया हुआ है आपके पार्टनर को। कितने साल गुजर गए, यहाँ पर किसी को पंद्रह बीस साल भी हो गए हैं और किसी को दस साल भी हुए हैं, ठीक है, किसी को फाइव और सिक्स ईयर भी हुई है, मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है। लेकिन जब से आपकी शादी हुई तब से इस बंदे ने आपके पर्सन को कंट्रोल कर लिया है। ये नहीं चाहता कि आपकी लाइफ में कभी खुशियाँ आएँ। हो सकता है कि आपका फाइनेंशियली स्टेटस इक्वल ना हो, जिसकी वजह से तो आपके पर्सन को सोचने पर मजबूर होना पड़ रहा है कि ये बंदा जो है मेरी लाइफ को ख़राब कर रहा है।
और मैं कैसे इससे बाहर निकलूँ, क्योंकि उनको सब कुछ समझ में आ रहा है, ठीक है, क्योंकि वो फाइनेंस को ही देख रहे हैं बार बार, वेट तो कर रहे हैं अपने रिलेशनशिप का ठीक होने का, लेकिन बार बार उनका दिमाग जो है फाइनेंस को लेकर के अटक जाता है और वहाँ पर वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। रात को यही सोच रहे हैं कि मैं फाइनेंस कहाँ से लेकर आऊँगा और वो बहुत पेन में है, आपके बिना वो बिल्कुल भी खुश नहीं है। आप ये सोच रहे हो कि वो खुश हैं, खुश दिखाती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि रात को वो ऐसा सोच रहे हैं कि मेरी फैमिली का इफेक्ट मेरी लाइफ पर है, लेकिन मैं फैमिली को छोड़ूँ तो छोड़ूँ, कैसे छोड़ूँ, क्योंकि फाइनेंस नहीं है मेरे पास में। सेम सिचुएशन बार बार यही आती है कि आपके पर्सन जो है फाइनेंस को लेकर के परेशान हो रहे हैं, वो आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं और वो जो है उनको समझ में आ रहा है कि कोई ना कोई तो गेम खेल रहा है मेरे साथ में, उनको समझ में आ रहा है कि मेरे साथ गेम खेला जा रहा है, मुखौटा पहनकर बैठे हुए हैं ये लोग, मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं, उनको सब कुछ समझ में आता है, लेकिन फाइनेंस की वजह से आंखों पर पट्टी डाल रखी है। और आप ये सोचते होंगे मेरे व्यूअर्स कि उनके ऊपर ब्लैक मैजिक करवा रखा है, लेकिन गाइज वो अच्छे भले समझते हैं, सभी कुछ चीज़ों को समझते हैं, लेकिन वो अनजान बनकर दिखाती हैं आपको कि मुझे तो कुछ पता ही नहीं है, क्योंकि उनकी लाइफ में फाइनेंशियली प्रॉब्लम है और जिनकी लाइफ में फाइनेंशियली प्रॉब्लम नहीं है तो उनका फाइनेंस वहाँ पर अटका हुआ है और इसीलिए उन्होंने आंख बंद कर रखी है। ये फाइनेंस नहीं निकलेगा अगर मैं यहाँ से निकल गया तो, समस्या यहाँ पर ये आ रही है, ठीक है। और इसी वजह से आप दोनों आगे जीवन नहीं जी सकती हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि रिवर्स में आया, सिक्स ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड रिवर्स में आया है और रात दिन यही सोच रहे हैं कि अगर मैं यहाँ से इस नेगेटिविटी से बाहर नहीं निकलूंगा तो ज़िंदगी आगे नहीं जाएगी, और ज़िंदगी आगे नहीं जाएगी तो हमारे कर्मा पूरे नहीं होंगे, और कर्मा पूरे नहीं होंगे तो फिर हम इस पृथ्वी पर आए सब बेकार हैं। यहाँ पर आपके पार्टनर आज रात को ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि मुझे किसी को तो चुनना ही है, मुझे दोनों में से एक को चुनना है, चाहे फैमिली को चुनो चाहे मैं अपने पार्टनर को चुनूं। यहाँ पर सिचुएशन बहुत ही क्रिटिकल हो रही है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन आज रात पूरी रात यही सोचने वाले हैं। और यहाँ पर जो पहले ये सही आता था कार्ड, ये भी रिवर्स में आया। कोई सपने वपने नहीं, आज रात किसी को कोई सपने नहीं देखना है। आज रात तो सिर्फ और सिर्फ इसी पर प्रकाश डाला जाएगा कि क्या होगा, क्योंकि रिवर्स में आया है। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो अकेले बहुत परेशान हो रहे हैं। अभी सिर्फ और सिर्फ इसी बात पर नज़र डाल रहे हैं कि अगर मैंने इस फैमिली को नहीं छोड़ा तो मेरा पार्टनर मेरे हाथ से जाएगा, और अगर मैंने अपने पार्टनर को छोड़ दिया तो मेरी फैमिली जो है रहेगी और बाकी मेरा पार्टनर मेरे हाथ से निकल जाएगा, यानी कि मैं अकेला रह जाऊंगा, क्योंकि मदर फादर भी कब तक जिएंगे, बुढ़ापे में तो उनको भी जाना है ऊपर। तो, तो दोनों तरफ से फिर ये कहीं के भी नहीं रहेंगे, क्योंकि वो दो चार साल दस साल और देख लो, बाकी बच्चे और जो मेरी व्यूअर्स वो उनका साथ छूट जाएगा हमेशा हमेशा के लिए। एक को त्यागना पड़ेगा इनको। आज रात यही डिसीजन लेने वाले हैं कि किसको त्यागूं मैं, अपनी फैमिली को छोड़ूं या अपने पार्टनर को छोड़ूं। यहाँ पर असमंजस की स्थिति में है, दुविधा में है, चॉइसेस हैं उनके पास में, उनके पास दो चॉइसेस हैं, उनको एक चुनना है, कौन से तरफ उनको आगे बढ़ना है। तो बहुत ज़्यादा दुविधा में है ये, तो आज रात हद से ज़्यादा सोचने वाले हैं। चलिए एंजल्स की तरफ से मैसेज देख लेते हैं आपके लिए, मेरे व्यूवर्स के लिए।
कि एंजल्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, कि आपको क्या करना है। देखिए देखिए आप मैनिफेस्ट करिए, ये कहा जा रहा है। आपके जो ड्रीम्स है, जो आपको विजन दिख रहे हैं, जो आपका एम है, गोल है, उसके ऊपर फोकस्ड रहिए, ठीक है, और आगे बढ़िए। उसको रियलिटी में आप जो है करिए, जो भी आप चाहते हैं ना उसको जो है उसके ऊपर वर्क करिए। आपके सामने सच्चाई आ जाएगी, खुद ब खुद आपके सामने सच्चाई आ जाएगी कि वो आपके पार्टनर क्या चाहते हैं, आप क्या चाहते हैं। डाउनलोड्स होंगे आपको और आप समझ जाएंगे कि आपके पर्सन जो है वो क्या चाहते हैं और जो यूनिवर्स है वो आपको क्या दिखाना चाहता है। ये सच्चाई आपके सामने खुद ब खुद आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि हार्ट अवेकनिंग, तो आपको गिव एंड रिसीव में बैलेंस बनाना है और जो डिवाइन की तरफ से प्यार मिल रहा है आपको, उसके लिए आपको रेडी रहना है, उसको एक्सेप्ट करने के लिए रेडी रहना है, ठीक है। अवेकन होना है आपको, अपने हार्ट की अवेकनिंग करनी है, ये कहा जा रहा है। तो आपके सामने सच्चाई आएगी, आप उस सच्चाई को देखिए, डाउनलोड्स होंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि आपका पर्सन जो है वो क्या चाहता है, क्या करना चाहता है, वो सब आपको समझ में आ जाएगा। कि अगर वो आपके पास रहना चाहता है तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा, अगर वो अपनी फैमिली के साथ रहना चाहता है तो वो भी आपको समझ में आ जाएगा। अभी कुछ मैसेज देख लेते हैं उनकी तरफ से। आपको डाउनलोड्स होंगे और उसके माध्यम से आपको पता चल जाएगा, क्लियरिटी मिल जाएगी कि आपके पर्सन की क्या मंशा है, वो क्या चाहते हैं, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर यू आर सो स्पेशल, आप बहुत ही स्पेशल हैं। मैं एक पल भी आपको भूल नहीं पाया हूँ, वो आपको एक पल भी भूल नहीं पाए हैं। I am afraid to take that next step right now, वो डर रहे हैं अगला स्टेप लेने के लिए जो है। कैन वी स्टार्ट अगेन, वो ये भी चाहते हैं कि आप उनके साथ में दोबारा से शुरू करें ज़िंदगी। प्लीज़ वेट फॉर मी, वो ऐसा भी कह रहे हैं कि आप मेरा वेट कर लीजिए, मुझे तुम्हारे साथ बिताए वो हर पल याद है, वो ऐसा भी कह रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर पास्ट लाइफ आपका दोनों का जो है पास्ट लाइफ कनेक्शन है। अप्रैल आपके लिए जो है लकी हो सकता है, आपकी आपके पार्टनर की डेट ऑफ बर्थ हो सकती है या एनिवर्सरी हो सकती है। तो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। आई होप गाइज ये रीडिंग आपको रेजोनेट हुई हो। रेजोनेट तो please do like, share and subscribe my channel. Thanks for watching, till next video, take care, bye bye.